साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए यूपीपीसीएस और एमपीपीएससी दोनों एग्जाम्स के लिए अति महत्वपूर्ण ज्योग्राफी यानी भूगोल का practice set. इसमें आपको ऐसे प्रश्न देखने को मिलेंगे जो आपके एग्जाम में छपने ही वाले हैं, ठीक है। इससे पहले हम ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियो अपलोड कर चुके हैं practice set की। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। वहां पर आपको इतिहास की भी practice set मिल जाएगा, भूगोल मिल जाएगा, पॉलिटी की भी practice set मिल जाएंगी और अच्छे लेवल के जो प्रश्न होंगे वो आपको वहाँ पर विद डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। जैसा कि आपको पता है यूपीपीसीएस का एग्जाम प्री वाला जो है वो 24 अक्टूबर को होने वाला है और एमपीपीएससी वालों के लिए खुशखबरी है कि एमपीपीएससी का स्कोर कार्ड आ चुका है। आज आप जाकर के एमपीपीएससी की वेबसाइट पर अपना स्कोर कार्ड देख सकते हैं कि आपने एमपीपीएससी प्री 2020 में कितना स्कोर किया है, यानी कि नवंबर के लास्ट वीक में या फिर दिसंबर के फर्स्ट वीक में आपको एमपीपीएससी 2021 का एडवर्टाइजमेंट देखने को मिल सकता है। तो तैयारियां शुरू कर दीजिए क्योंकि आपके पास भी बहुत कम समय बचा हुआ है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आइए देखते हैं practice set का पहला प्रश्न। राष्ट्रीय राजमार्ग जिसे ग्रैंड ट्रैक रोड के नाम से भी जाना जाता है, निम्नलिखित में से किन दो शहरों को जोड़ता है? कोलकाता दिल्ली, अहमदाबाद अमृतसर, कोलकाता से कन्याकुमारी या फिर वाराणसी कन्याकुमारी। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है यानी कि कोलकाता से दिल्ली को जोड़ता है राष्ट्रीय राजमार्ग जिसे हम ग्रैंड ट्रंक रोड या फिर जीटी रोड के नाम से जानते हैं। चलिए इसके ऐतिहासिक वर्णन के बारे में आपको बताते हैं और किन किन शहरों को और जोड़ता है, किन किन शहरों से होकर किया जाता है, कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ये चर्चा में रहा है ग्रैंड ट्रंक रोड। देखिए जी जीटी रोड एक राष्ट्रीय राजमार्ग भारत के सबसे पुराने सड़क मार्गों में से एक है। शेरशाह सूरी ने सिंधु घाटी से बंगाल में सोनार घाटी तक अपने साम्राज्य को मजबूत और समेकित करने के लिए शाही सड़क का निर्माण कराया था। इसे रॉयल रोड भी कहते हैं, याद रखिएगा जीटी रोड का ही नाम है रॉयल रोड, ठीक है। चलिए ग्रैंड ट्रंक रोड 2500 किलोमीटर लंबी, लगभग 1600 मील में भी पूछ सकते हैं, तो 1600 मील से अधिक लंबाई की है जो है जीटी रोड बनी हुई है। वर्तमान में यह अमृतसर से कोलकाता तक फैला हुआ है, ठीक है। तो भारत में कहाँ से कहाँ तक है? तो अमृतसर से लेकर के कोलकाता तक, यानी पंजाब के अमृतसर से लेकर के कोलकाता तक फैला हुआ है, क्योंकि बांग्लादेश अलग हो चुका है। पहले यह सोनार घाटी तक जाया करता था, ठीक है ना। तो अब बांग्लादेश अलग है, तो भारत में अगर पूछा जाए तो पंजाब से लेकर के कोलकाता तक फैला हुआ है। दो खंडों में विभाजित है। पहला खंड है दिल्ली से अमृतसर, ठीक है, जिसे राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच वन के नाम से जाना जाता है, और दूसरा है दिल्ली से कोलकाता, जिसे राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच टू के नाम से जाना जाता है। पूरी विस्तृत में आपको हम जानकारी देने वाले हैं। देखिए अब ये कहाँ से आरंभ होकर के कहाँ तक जाता है, ये सारे शहरों के नाम आपको दिए गए हैं। इन सारे शहरों को आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिएगा क्योंकि हम ज़्यादा समय आपका बर्बाद नहीं करना चाहते, ठीक है। तो चटगांव से प्रारंभ होता है, ठीक है, बांग्लादेश में जाता है, अमृतसर तक जाता है, ये सारे शहरों से होकर के जाता है। इन सारे शहरों के बारे में आपको पढ़ लेना है क्योंकि ये जीटी रोड चर्चा में बना हुआ है करंट में, और करंट से रिलेटेड प्रश्न आपसे पूछे ही जाएंगे 24 अक्टूबर प्री एग्जाम यूपीपीसीएस में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जोग जलप्रपात के लिए जाना जाता है? ठीक है, जलप्रपात आप जानते हैं झरना होता है, तो भारत का सबसे ऊंचाई पर झरना कौन सा है, उस झरने के बारे में यानी कि जोग जलप्रपात के बारे में कौन सा राज्य यहाँ पर जाना जाता है? मध्य प्रदेश, झारखंड, केरल या फिर कर्नाटक। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर डी यानी कि कर्नाटक राज्य में जोग जलप्रपात पाया जाता है, जो कि सबसे ऊंचाई वाला जलप्रपात है भारत का। अब हम देखते हैं जोग जलप्रपात किस नदी पर बनता है और अति महत्वपूर्ण जानकारी जोग जलप्रपात के बारे में। तो जोग जलप्रपात जो है वो कर्नाटक के शिमोगा जिले में पाया जाता है। जिले का नाम याद रखिएगा। इसकी ऊंचाई दो सौ तिरपन मीटर यानी कि 850 फीट है। ठीक है, इसे शरावती नदी द्वारा बनाया जाता है। किस नदी पर है? तो शरावती नदी पर स्थित है। यह भारत में सबसे ऊंचे गोताखोर जलप्रपातों में से एक है। ठीक है, तो गोताखोर वाले जो जलप्रपात होते हैं उनमें सबसे पहले नंबर पर है। मध्य प्रदेश की बात कर लेते हैं, क्योंकि मध्य प्रदेश ऑप्शन में दिया हुआ है, झारखंड भी है, केरल भी है, तो कौन कौन से जलप्रपात इन तीनों राज्यों में पाए जाते हैं, आइए बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश में प्रसिद्ध जलप्रपात है पाताल पानी जलप्रपात, धुआंधार जलप्रपात, बहुटी जलप्रपात, कपिलधारा जलप्रपात, चचाई जलप्रपात। ठीक है, जिसमें चचाई जलप्रपात मध्य प्रदेश का सबसे ऊंचाई वाला है। झारखंड की बात कर लेते हैं तो लोध जलप्रपात, हुंडरू जलप्रपात, जोन्हा जलप्रपात, सीता जलप्रपात, हिरनी जलप्रपात और पंचघाघ जलप्रपात ये आपका झारखंड में है। केरल की बात कर लेते हैं तो अंधापारा जलप्रपात, कलपक्कम जलप्रपात और कांधापारा जलप्रपात ये आपका केरल में है। तो सारे जलप्रपात आपको याद करते हुए चलने हैं, क्योंकि ज्योग्राफी से आपके अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखने को मिलने वाले हैं आपके एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तर से दक्षिण तक प्रायद्वीपीय भारत की पूर्व की ओर बहने वाली नदियों की व्यवस्था कीजिए। यानी कि जो नदियां उत्तर, उत्तर से दक्षिण की तरफ प्रायद्वीपीय भारत में, प्रायद्वीपीय भारत आप जानते हैं दक्षिण भारत को, यानी कि जो मध्य प्रदेश से स्टार्ट होता है, मध्य प्रदेश से जो दक्षिण तक जाता है उसको प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं। इनमें से कौन सी नदियां ऐसी हैं जो कि नदियों की व्यवस्था करना, आपको क्रम बताना है ऊपर से नीचे की ओर। ठीक है, स्वर्णरेखा, कृष्णा, पेन्नार, वैगई। बताइए ऊपर से नीचे की ओर अगर हम इसको व्यवस्थित करेंगे तो कौन सा क्रम आएगा? एक दो तीन चार, एक दो चार तीन, एक तीन दो चार या फिर दो एक तीन चार। तो चलिए आंसर देख लेते हैं, फिर आपको बताते हैं कैसे क्या लगाना है। सही आंसर है ए, यानी कि एक दो तीन चार, ये सही क्रम होगा। ऊपर से नीचे की ओर प्रायद्वीपीय भारत की नदियां जो पूर्व की ओर बहती हैं, पूर्व की ओर समझ रहे हैं अरब सागर की ओर जो जाती हैं। देखिए तो उत्तर से दक्षिण की ओर प्रायद्वीपीय भारत की पूर्व की ओर बहने वाली नदियों का सही क्रम है। स्वर्णरेखा सबसे ऊपर है, फिर कृष्णा है, फिर पेन्नार है, फिर वैगई है। ठीक है, चलिए स्वर्णरेखा के बारे में बता देते हैं। तो स्वर्णरेखा झारखंड के रांची के पहाड़ से निकलती है, जो पश्चिम बंगाल और उड़ीसा के बीच अपने निचले निचले हिस्से में जाती है। तो रांची सबसे ऊपर है, तो रांची से कौन सी निकल रही है? स्वर्णरेखा। पेन्नार नदी की बात कर लेते हैं तो पेन्नार नदी जिसे उत्तरा पिनाकनी भी कहा जाता है, प्रायद्वीपीय प्रमुख नदियों में से एक है। ठीक है, तो स्वर्ण रेखा के बाद पेन्नार आ जाएगी, पेन्नार के बाद और नीचे आएंगे तो कृष्णा नदी आ जाएगी। तो कृष्णा प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी पूर्वी बहने वाली नदियां हैं। कृष्णा बेसिन का पठार आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक में है। तो आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक आपको और नीचे देखने को मिल जाएगा। तो तीसरे नंबर पर कृष्णा नदी आ जाएगी। और वैगई नदी की बात करते हैं तो ये तमिलनाडु में है, सबसे नीचे आपकी वैगई नदी आ जाएगी। ठीक है, तो ये सारी जानकारियाँ हो गई आपको, सारे नदी के बारे में भी आपको जानकारी प्राप्त हो गई। ऊपर से नीचे की ओर आप लगा भी सकते हैं ये सारी नदियों के बारे में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न। निम्नलिखित में से किसी देश के सर्वश्रेष्ठ धातु कर्म कोयले के भंडार गृह के रूप में मान्यता दी गई है? यानी कि सर्वश्रेष्ठ जो धातु कर्म कोयला है वो कहाँ पर पाया जाता है? सारे क्षेत्रों में कोयला पाया जाता है, लेकिन सर्वश्रेष्ठ कहाँ पर पाया जाता है ये आपसे पूछा जा रहा है। बोकारो कोयला क्षेत्र, झरिया कोयला क्षेत्र, गिरिडीह कोयला क्षेत्र या फिर रामगढ़ कोयला क्षेत्र। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि झरिया कोयला क्षेत्र जो झारखंड में है आपका, वहाँ पर सबसे अच्छा धातु कर्म कोयला पाया जाता है। यानी कच्चा कोयला जो है वो सबसे अच्छा कहाँ पर पाया जाता है? तो याद रखिएगा झारखंड के झरिया में पाया जाता है। पूरी जानकारी देखिए। तो भारत में कोयला ऊर्जा का प्रमुख स्रोत है, क्योंकि यह देश में खपत होने वाली कुल व्यावसायिक ऊर्जा का लगभग सड़सठ प्रतिशत भाग वहन करता है। तो जो भारत में ऊर्जा उत्पन्न होती है उसका सड़सठ परसेंट भाग जो है वो हमको कोयला से ही देखने को मिलता है। ठीक है, यह जीवाश्म ईंधन तलछटी चट्टानों के रूप में पाया जाता है। अक्सर इसे काला सोना भी कहा जाता है। यह प्रश्न व्यापम ने कई बार पूछा है कि काला सोना के नाम से किसे जाना जाता है, तो याद रखिएगा ग्रेफाइट नहीं है, काला सोना कोयला है। कई बार लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं और ग्रेफाइट को लगा करके आ जाते हैं, लेकिन याद रखिएगा ग्रेफाइट नहीं है, काला सो, सोना जो है वो आपका कोयला होता है। ठीक है, बाकी ये बताएगी कि कोयला की उत्पत्ति कैसे होती है, तो ये आप वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ सकते हैं। चलिए झरिया के बारे में बता देते हैं। तो झरिया कोयला क्षेत्र भारत के सबसे पुराने और सबसे अमीर कोयला क्षेत्रों में से एक है। ठीक है, यह धनबाद में स्थित दक्षिण धनबाद के दक्षिण में स्थित है और देश भर में सबसे अच्छा जो धातु कोयला होता है, जिसे हम बिटुमिनस प्रकार का कोयला कहते हैं, वो आपका झारखंड में ही पाया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जोड़ों पर विचार कीजिए, राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और बृहद हिमालय के दर्रे। यानी कि ये कौन सा दर्रा कौन से राज्य में स्थित है, ये आपको मिलान करना है। और मिलान करने वाले प्रश्न यूपीपीसीएस में बहुत पूछे जाते हैं और एमपीपीसीएस में भी अब यह ट्रेंड बन चुका है कि मिलान करने वाले प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। ठीक है, तो जम्मू कश्मीर सामने है बनिहाल दर्रा, हिमाचल प्रदेश बारालाचला दर्रा, उत्तराखंड नीति दर्रा या फिर सिक्किम में है सिपकीला दर्रा। बताइए कौन सा इसमें से सही जोड़ी कौन कौन सी सुमेलित है? केवल एक और तीन, केवल एक दो तीन, दो तीन और चार या फिर एक दो तीन चार। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि एक दो और तीन ये बिल्कुल सही सुमेलित हैं। बाकी सिक्किम का जो सिपकीला दर्रा है वो सिक्किम में नहीं है, तो कहाँ पर है वो पूरी जानकारी आपको देंगे। जम्मू कश्मीर में बनिहाल दर्रा है, हिमाचल प्रदेश में बारालाचला दर्रा है, उत्तराखंड में नीति दर्रा है। ठीक है, तो सिक्किम में कौन सा दर्रा है आइए देख लेते हैं इस स्लाइड के बाद में। देखिए, तो जम्मू और कश्मीर में बनिहाल दर्रा एक लोकप्रिय दर्रा है। बनिहाल दर्रा कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में है। यह पीर पंजाल श्रेणी के अंतर्गत आता है। प्रश्न पूछा गया है पीर पंजाल श्रेणी के अंतर्गत आने वाला कौन सा दर्रा है? तो बनिहाल दर्रा जो जम्मू कश्मीर में स्थित है। ठीक है, यह बनिहाल को काजीगुंड से जोड़ता है। जम्मू कश्मीर में लेह के साथ हिमाचल प्रदेश में मंडी को जोड़ने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग इसी दर्रे से होकर के गुजरता है। ठीक है, तो ये पूरी जानकारी आपको दी है। भागा नदी जो है चिनाब नदी की सहायक नदी है, सूर्यताल झील से निकलती है, जो मनाली की ओर से दर्रे से कुछ किलोमीटर दूरी पर स्थित है। ये सारी बातें यहाँ पर आप, आपको दी गई हैं, आप आराम से इसे पढ़ सकते हैं। अट्ठावन सौ मीटर पर स्थित नीति दर्रा भारत को तिब्बत से जोड़ता है। ठीक है, तो जो उत्तराखंड का नीति दर्रा है वो भारत को तिब्बत से जोड़ता है और नीति दर्रा उत्तराखंड में स्थित है। ठीक है, यह सर्दियों के मौसम नवंबर अप्रैल में बंद रहता है। कौन सा नीति दर्रा जो है नवंबर नवंबर से लेकर के अप्रैल तक बंद रहता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगली जानकारी देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भूमि उपयोग की श्रेणी नहीं है? इनमें से कौन सी ऐसी भूमि है जिसे हम उपयोग में नहीं ला सकते हैं? वन भूमि, चारागाह भूमि, सीमांत भूमि या अनुपजाई और बंजर भूमि। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि जो सीमांत भूमि होती है उसे हम उपयोग में नहीं ला सकते हैं। बाकी वन भूमि का हम उपयोग करते ही हैं, वन से बहुत सारी जड़ी बूटियाँ हमको मिलती हैं, चारागाह में हम पशुओं को चराते हैं, आपको पता है। और जो अनुपजाई और बंजर भूमि होती है उसके लिए सरकार ने बहुत सारी योजनाएँ चालू की हैं, तो अनुपजाई बंजर भूमियों का भी हम यूज कर सकते हैं, उसको भी सही कर सकते हैं। लेकिन जो सीमांत भूमि होती है उसका हम यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो सरकारी भूमि होती है। देखिए, भूमि उपयोग का अर्थ विभिन्न तरीकों से है जिसमें लोग भूमि का उपयोग करते हैं, उस पर निवास करते हैं। इसमें बंजर भूमि, वानिकी, कृषि और चारागाह भूमि आदि शामिल होती हैं। वर्तमान में भारत में भूमि उपयोग का स्वरूप निम्नलिखित श्रेणियों में विभाजित किया गया है। पहला है वन क्षेत्र। तो वन क्षेत्र के बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी आपको दी है, कितना वन क्षेत्र भारत में है 2019 की रिपोर्ट के अनुसार आप पढ़ लीजिएगा। तैंतीस परसेंट उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाया जाता है। ठीक है, गैर कृषि उपयोग तहत क्षेत्र कौन सा है, ये भी पूरी चौदह परसेंट क्षेत्र जो है वो गैर उपयोगी कृषि क्षेत्र है, इसके बारे में भी आप पूरा पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। हमको बस आपको ये अवगत कराना है कि किस तरह के प्रश्न आजकल परीक्षाओं में ट्रेंड में बने हुए हैं। ठीक है, जिससे कि आप उन प्रश्नों से अवगत हो सकें जो यहाँ पर आपके और अन्य लोगों के बीच में कंपटीशन क्रिएट करते हैं। देखिए, निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झीलों में से एक है या आंध्र प्रदेश में कृष्णा और गोदावरी डेल्टा के बीच में स्थित है? तो ठीक है, बताइए कौन सी ऐसी जो है झील है जो कि कृष्णा और गोदावरी के डेल्टा के बीच में स्थित है। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे भाई वीडियो को अभी लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि लास्ट में आप भूल जाते हैं। ठीक है ना, तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। देखिए, वुलर झील, कोलेरू झील, लोकटक झील या फिर बेमनौट झील, बताइए कौन सी ऐसी झील है जो सबसे बड़ी मीठे पानी की झीलों में से एक है और आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में कृष्णा और गोदावरी के डेल्टा के बीच में स्थित है। इतनी सारी जानकारी आपको दे दी है, तो सही आंसर है बी, यानी कि जो कोलेरू झील है वो आंध्र प्रदेश और आंध्र प्रदेश में है, कृष्णा और गोदावरी के डेल्टा के बीच में स्थित है, मीठे पानी की झील है। देखिए, यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झीलों में से एक है, आंध्र प्रदेश और कृष्णा और गोदावरी के डेल्टा के बीच में स्थित है। ठीक है, अब देखिए अटापका पक्षी अभ्यारण्य जो है ना वो भी कोलेरू झील पर स्थित है। तो याद रखिएगा यह प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। दो प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। एक जो हमने आपको मणिपुर में लोकटक झील पे बताया था कि तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान, वो आपसे पूछा जाएगा। और दूसरा जो अटा अटापका पक्षी अभ्यारण्य जो कि कोलेरू झील पर स्थित है, तो ये तैरता हुआ पक्षी अभ्यारण्य है, ये दोनों प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। तो याद रखिएगा कोलेरू झील पर अटापका पक्षी अभ्यारण्य है जो कि तैरता हुआ पक्षी अभ्यारण्य कहा जाता है आंध्र प्रदेश में। चलिए बुलर झील की बात कर लेते हैं। राज्य है बांदीपोरा, जम्मू और कश्मीर में बुलर झील है, ठीक है। बाकी ये मीठे पानी की झील है, लंबाई सोलह सोलह किलोमीटर है। ये सारी जानकारी यहाँ पर दी। लोकटक झील मणिपुर में है, ठीक है, ताज़े पानी की झील है, रामसर भूमि भी है लोकटक झील, ठीक है। उसके बेमनौट झील की बात कर लेते हैं तो बेमनौट झील जो है वो केरल में है और बेमनौट झील खारे पानी की झील है, याद रखिएगा। और ये नौका दौड़ के लिए प्रसिद्ध है और रामसर आर्द्र भूमि में भी शामिल है बेमनौट झील, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। सर्दियों के दौरान भूमि के असमान तापन से उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में ठंडी हवाएं उत्पन्न होती हैं। ये तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में वर्षा लाती हैं। इसे क्या कहा जाता है? इन ठंडी हवाओं को क्या कहा जाता है जो सर्दियों में उत्पन्न होती हैं और तमिलनाडु के कुछ क्षेत्रों में, तमिलनाडु आंध्र प्रदेश में वर्षा कराती हैं? तो इसे क्या कहते हैं? मानसून का आगमन, दक्षिण पश्चिमी मानसून, मानसून का निवर्तन या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि इसे हम मानसून का निवर्तन कहते हैं, जो यहाँ पर तमिलनाडु आंध्र प्रदेश में वर्षा कराती हैं सर्दियों के जो है सीजन में। देखिए तो सर्दियों के दौरान भूमि के असमान तापन से उत्तर पश्चिमी क्षेत्रों में ठंडी हवाएं उत्पन्न होती हैं। ये तमिलनाडु आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में वर्षा कराती हैं। इसे मानसून का निवर्तन कहा जाता है। मानसून के निवर्तन के दौरान भारत के अधिकांश हिस्सों में असमान और अपेक्षाकृत कम वर्षा होती है। इस नियम का एक अपवाद भारत के दक्षिण पूर्वी तट के साथ कुछ अंतर्देशीय दूरी पर है। बाकी ये पूरी जानकारी दी है, आप आराम से इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। और सारी जानकारी महत्वपूर्ण है, इसको पढ़ते हुए जरूर चलिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कॉफ़ी उत्पादन में प्रमुख स्थान रखता है? भारत में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन कहाँ पर होता है? कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र, तमिलनाडु। आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि कर्नाटक में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन होता है। बहुत जल्द हम आपको जीआई टैग की एक वीडियो लेकर के आने वाले हैं, लेकिन आपके सपोर्ट की आवश्यकता है। वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, प्रीवियस वीडियो देखिए जिससे हमें लगे हाँ आप थोड़ा इंटरेस्ट ले रहे हैं, तो उस हिसाब से हम जीआई टैग की वीडियो लेकर के आएंगे। जीआई टैग प्लस राज्यपाल, देखिए मुख्यमंत्रियों की वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। मुख्यमंत्री के साथ में हमने आपको वहाँ की राजधानी बताई है, साथ ही साथ में स्टैटिक फैक्ट हर एक स्टेट के हमने आपको बताए हैं। इससे पहली वाली वीडियो आपको वीडियो को लास्ट में वो वीडियो भी देखने को मिल जाएगी, आप क्लिक करके डायरेक्ट उस वीडियो पर जा सकते हैं। अब हम आपके लिए राज्यपाल और जीआई टैग दोनों लेकर के आने वाले हैं एक साथ में, लेकिन बस आपके सपोर्ट की आवश्यकता है, ठीक है। चलिए देखते हैं इस प्रश्न के बारे में कुछ जानकारी। कर्नाटक देश का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक राज्य है, जो लगभग इकहत्तर प्रतिशत कॉफ़ी की हिस्सेदारी रखता है। यानी कि लगभग इकहत्तर प्रतिशत जो कॉफ़ी है वो भारत की कर्नाटक राज्य में उत्पन्न मतलब कि उपजाऊ उपजाई जाती है, ठीक है। कर्नाटक का जो चिकमंगलूर जिला है वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है कॉफ़ी उत्पादन किया जाता है।
नवीनतम वित्तीय वर्ष में बात करें तो कर्नाटक ने दो दशमलव तैंतीस लाख मीट्रिक टन कॉफ़ी का उत्पादन किया है। बाहर तक आयात की मतलब निर्यात की जाती है कर्नाटक की स्पेशल कॉफ़ी, ठीक है। कर्नाटक में कॉफ़ी के खेत एक विस्तृत क्षेत्र में पाए जाते हैं। भारत में कॉफ़ी की खेती के तहत कुल साठ परसेंट हिस्सा जो है भारत में कॉफ़ी की खेती का पाया जाता है, ठीक है। कर्नाटक में क्यों? क्योंकि तापमान और जलवायु और वर्षा ये तीनों चीज़ जो है कॉफ़ी के लिए अति आवश्यक है और ये तीनों चीज़ें जो है कर्नाटक में अच्छी पाई जाती हैं, जो कि अनुकूल है कॉफ़ी के लिए, इसलिए कर्नाटक में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का उत्पादन होता है। चिकमंगलूर जिला जो है कॉफ़ी उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अब पूछा जाता है प्रश्न कि साओ पोलो किसके लिए प्रसिद्ध है, तो कॉफ़ी बंदरगाह के नाम से साओ पोलो को जाना जाता है। यह प्रश्न भी कई बार पूछा गया कि इनमें से कौन सा कॉफ़ी बंदरगाह के नाम से जाना जाता है, तो साओ पोलो जो है उसे हम कॉफ़ी बंदरगाह कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। विश्व में ब्राजील में सबसे ज़्यादा कॉफ़ी पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत की जनसंख्या के अनुसार सबसे लोकप्रिय शहर या फिर शहरी समूह है? सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ पर रहती है? शहरी समूहों की बात की जा रही है, ठीक है। स्टेट में तो उत्तर प्रदेश में रहती है, लेकिन शहरी समूहों की बात करते हैं तो सबसे लोकप्रिय कौन सा शहर इनमें से है जिसमें सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या रहना पसंद करती है? नई दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि आमची मुंबई। हर कोई मुंबई जाना चाहता है, तो सबसे ज़्यादा जो शहरी सिटी है वो कौन सी है? मुंबई है, ठीक है। मुंबई को भारत की आर्थिक राजधानी, इकोनॉमिकल कैपिटल भी कहा जाता है, ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। चलिए कुछ जानकारी इस प्रश्न के बारे में आपको देते हैं। तो भारत में जनसंख्या के अनुसार मुंबई सबसे लोकप्रिय शहरी या फिर शहरी समूह है, ठीक है। अठारह दशमलव इकतालीस मिलियन की जनसंख्या के साथ मुंबई पहले स्थान पर है, तो सबसे ज़्यादा शहरी जनसंख्या मुंबई में रहती है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश की बात करते हैं, मध्य प्रदेश की इकोनॉमिकल कैपिटल कौन सी है? तो इंदौर को मध्य प्रदेश की इकोनॉमिकल कैपिटल कहा जाता है। वर्ष दो हज़ार एक में अभी तक सोलह दशमलव सैंतीस मिलियन की जनसंख्या के साथ में पहले स्थान पर मुंबई आ गया है, ठीक है। चलिए दो हज़ार ग्यारह की जनसंख्या के अनुसार सोलह दशमलव इकतीस मिलियन जनसंख्या के साथ में नई दिल्ली जो है वो दूसरे स्थान पर है। चौदह दशमलव ग्यारह मिलियन जनसंख्या के साथ में कोलकाता तीसरे स्थान पर है, ठीक है। बाकी ये पूरी जानकारी है, ये आपको बता दी गई है। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए ज़्यादा समय आपका हम नहीं लेना चाहते हैं, इसलिए जो हम चीज़ें यहाँ पर छोड़कर चल रहे हैं उनको आपको पढ़ लेना है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत है? अब देखिए यहाँ पर आपको नदी और नदी की सहायक नदियों के बारे में पूछा जा रहा है, तो इनमें से कौन सा युग्म यहाँ पर गलत है? देखिए कृष्णा, भीमा, यमुना, चंबल, गंगा, वैनगंगा। गलत के बारे में पूछा जा रहा है, याद रखिएगा। कई बार प्रश्न यहाँ पर आप ढंग से नहीं पढ़ते हैं और प्रश्न को गलत कर देते हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है कौन सा गलत है, ठीक है। चलिए देखते हैं, केवल एक और दो, एक और तीन, केवल तीन या फिर केवल दो। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि जो केवल तीन है वो केवल गलत है, यानी कि गंगा की सहायक नदी वैनगंगा नहीं है। बाकी कृष्णा की सहायक नदी भीमा है, बिल्कुल सही है। यमुना की सहायक नदी चंबल है, बिल्कुल सही है। एमपी वालों को पता होगा, हमीरपुर में जाकर के चंबल जो है वो यमुना से मिल जाती है, ठीक है। यमुना आगे जाकर गंगा मिल जाती है और गंगा जाकर के बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। देखिए तो वैनगंगा जो है ना वो गोदावरी की सहायक नदी है, याद रखिएगा गोदावरी की सहायक नदी वैनगंगा है। यह मध्य प्रदेश में सिवनी जिले के मुंडरा गांव से निकलती है और लगभग बारह किलोमीटर की दूरी पर जाकर के ये गोदावरी में मिल जाती है। यह सतपुड़ा पर्वत पर्वतमाला के दक्षिणी ढलानों में बहती है। वैनगंगा गोदावरी की है, याद रखिएगा। बाकी चंबल की सहायक नदी यमुना है, यमुना जो है वो मतलब कि चंबल जो है वो यमुना की सहायक नदी है, हमीरपुर में जाकर के उत्तर प्रदेश में यमुना में मिल जाती है, ठीक है। बाकी भीमा जो है वो कृष्णा की सहायक नदी है, ये भी आपको याद रखना है, दक्षिण भारत की नदी है।
बायोगैस का प्रमुख घटक इनमें से कौन सा है? H two S, N two O, C O two या फिर C H four. C H four को मीथेन कहा जाता है, C O two carbon dioxide है, N two O nitric oxide है और एच टू एस जो है हाइड्रोजन सल्फाइड है। देखिए सही आंसर है डी यानी कि सी एच फोर जिसे मीथेन कहते हैं, ये बायोगैस का प्रमुख घटक है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं तो देख लीजिए। बायोगैस को गोबर गैस के नाम से भी जाना जाता है। यह प्रश्न कई बार पूछा गया कि गोबर गैस के नाम से इनमें से किस गैस को जाना जाता है, तो बायोगैस जो होती है उसे गोबर गैस के नाम से जाना जाता है। बायोगैस का उत्पादन जानवरों और पौधों के जैविक कचरे के अवायविक घट अपघटन के माध्यम से किया जाता है, यानी जो गोबर वगैरह होता है इनका अवायविक अपघटन किया जाता है, उसके बाद में सी एच फोर यानी मीथेन गैस निकलती है। ठीक है, चलिए मीथेन बायोगैस का एक प्रमुख घटक है। मीथेन सी एच फोर एक गैस है जिसे कोलोन एनारोबेस के समूह द्वारा उत्पादित किया जाता है। मीथेन एक रंगहीन गंधहीन गैस है, इसे मार्श गैस या फिर मिथाइल हाइड्राइड गैस के रूप में भी जाना जाता है। तो मार्श गैस क्या है, वो भी सी एच फोर है। ठीक है, बायोगैस क्या है, सी एच फोर है, गोबर गैस क्या है, सी एच फोर है, और सी एच फोर क्या है, तो सी एच फोर मीथेन है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। भाई वीडियो को लाइक नहीं किया और लाइक कर दीजिए। कमेंट बॉक्स में आपसे हमारी क्लास में प्रश्न पूछने वाले हैं, भूगोल से संबंधित ही सिंपल सा प्रश्न होगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा जिससे कल वाली वीडियो में आपका नाम आ सके। उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तराई क्षेत्र समझ रहे हैं, जहाँ पर नदियाँ बहती हैं तो नदियों के आसपास के क्षेत्र को तराई क्षेत्र कहते हैं, जहाँ पर मतलब नमी बनी रहती है, तो उस क्षेत्र के वनों को क्या कहा जाता है? उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन, उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन या फिर कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती वन जो है वो तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं। अब ये नम क्यों होते हैं? क्योंकि तराई क्षेत्र है, तराई क्षेत्र से नदियां बहती हैं तो नदियों से इनको नमी मिलती रहती है, इसलिए ये नम क्षेत्र होते हैं। कांटेदार वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो रेगिस्तानी क्षेत्रों में कांटेदार वन पाए जाते हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए शुष्क पर्णपाती वन कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं? तो शुष्क कहाँ पर रहेंगे? जहाँ पर सर्दी पड़ेगी। सर्दी कहाँ पर होती है? तो ऊंचाई पर सर्दी होती है, तो मध्य प्रदेश की पचमढ़ी में जो वन पाए जाते हैं शुष्क पर्णपाती वन पाए जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गंगा के मैदान में तराई और भाबर क्षेत्र में अधिकांश वन हैं, जबकि विंध्य के वनों में अधिकांश झाड़ियां हैं। तो विंध्याचल के वनों में अधिकांश झाड़ियां पाई जाती हैं क्योंकि वहां पर इतनी तराई नहीं मिलती है जितनी कि आपको यहाँ पर गंगा के मैदान में मिलती है। ठीक है, चलिए ये पूरी जानकारी गंगा के मैदानों के बारे में दी गई है, आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। उत्तर प्रदेश में मौजूदा वनस्पतियों की तीन श्रेणियों में बांटा गया है, आर्द्र उष्ण कटिबंधी, आर्द्र उष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन, शुष्क उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन और उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन। ठीक है, तो जहाँ पर शुष्क एरिया होगा यानी कि जहाँ पर ऊंचाई होगी वहाँ पर आपको शुष्क पर्णपाती मिलेंगे, जहाँ पर तराई होगी वहाँ पर आपको नम पर्णपाती मिलेंगे, और जहाँ पर रेगिस्तानी एरिया होगा वहाँ पर आपको जो है कांटेदार वन देखने को मिलेंगे। आगे बढ़ लेते हैं। भारत का सबसे लंबा समुद्र तट इनमें से कौन सा है? जुहू समुद्र तट, दांडी समुद्र तट, पुरी समुद्र तट या फिर मरीना बीच। बताइए कौन सा समुद्र तट सबसे लंबा है इन चारों ऑप्शन में। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि जो मरीना समुद्र तट है वो सबसे लंबा समुद्र तट है वर्तमान में। ठीक है, भारत में। ठीक है, देख लीजिए।
तो मरीन समुद्र भारत का सबसे लंबा समुद्र तट है। यह बंगाल की खाड़ी के मध्य में स्थित है। मरीना समुद्र तट विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्र तट है, ये भी आपको याद रखना है। विश्व का दूसरा सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? तो मरीन समुद्र तट है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, भारत का पहला है, ठीक है। 1880 के दशक में governor Mountstuart Elphinstone Grant Duff के द्वारा समुद्र तट का जीर्णोद्धार कराया गया था। महात्मा गांधी की दो प्रमुख प्रतिमाएं मरीना समुद्र तट पर स्थित हैं। मरीना समुद्र भारत के सबसे भीड़ भाड़ वाले इलाकों में से एक है, क्योंकि देखिए मरीना समुद्र तट पर बहुत से लोग घूमने जाते हैं, बहुत सी फिल्मों की शूटिंग भी आपको मरीना बीच पर आपको देखने को मिल जाएगी। जुहू कहाँ पर है? तो जुहू आपका महाराष्ट्र मुंबई में है। दांडी कहाँ पर है? गुजरात में है। और पुरी कहाँ पर है? उड़ीसा के पुरी में स्थित है पुरी समुद्र तट। तो सारी जानकारी आपको मिल गई है। आगे बढ़ते हैं और अगला वीडियो, अगला प्रश्न देख लेते हैं। जनसांख्यिकी लाभांश क्या होता है? बड़े गौर से समझिएगा, बहुत जो है कॉम्पिटिटिव प्रश्न है ये, कॉम्प्लिकेटिव। 15 से उनसठ वर्ष की आयु की कार्यशीलता, जीरो से छः वर्ष की कार्यशीलता, चौदह से पचास वर्ष की कार्यशीलता या फिर साठ वर्ष से अधिक की कार्यशीलता, इनमें से कौन सा ऐसा है जो जनसांख्यिकी लाभांश होता है? ठीक है, चलिए आंसर देख लेते हैं। जनसांख्यिकी लाभांश का मतलब ऐसा है कि वे लोग जो कार्यशील हैं, जो कार्य करते हैं। तो सही आंसर की बात कर लेते हैं। देखिए सही आंसर है यानी कि पंद्रह वर्ष से लेकर के उनसठ वर्ष की जो जनसंख्या है वो कार्यशील जनसंख्या कहलाती है और यही जनसांख्यिकी लाभांश कहलाता है, जो अभी हाल ही में रिपोर्ट आई है 2020 की, उसके अनुसार। देखिए जनसांख्यिकी लाभांश आर्थिक विकास की क्षमता है जिसका परिणाम जनसंख्या की आयु संरचना में बदलाव से हो सकता है। मुख्यतः जब काम करने वाले लोगों की आबादी गैर आबादी गैर कामकाजी उम्र में आबादी के हिस्सों से बड़ी होती है। ठीक है, इस जनसांख्यिकी लाभांश में पंद्रह से उनसठ वर्ष की आयु के समूहों को माना जाता है। आप बस इतना याद रखिए, जनसांख्यिकी लाभांश में कौन सी एज की आती है, तो पंद्रह वर्ष से लेकर के उनसठ वर्ष की आयु तक के लोग जनसांख्यिकी लाभांश में आते हैं। बस इतनी जानकारी आपके लिए पर्याप्त है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये है आपका लास्ट प्रश्न था। पंद्रह में से कितने प्रश्न आपके सही लिख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा। आज का प्रश्न है, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य कौन सा है? प्रश्न जरूर याद रखिए, तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ राज्य कौन सा है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमने मुख्यमंत्री वाली जब वीडियो आपको पढ़ाई थी सभी स्टेट के मुख्यमंत्री, तब हमने आपको इस राज्य के बारे में काफ़ी डिटेल में जानकारी दी थी, स्टैटिक जानकारी भी आपको दी थी। ठीक है, बाकी नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए इसकी पीडीएफ प्राप्त करने के लिए। बाकी अब आपकी स्क्रीन पर दो वीडियो दिखने लगी होंगी, प्लेलिस्ट करंट अफेयर की आपको दिख रही होगी और जो वीडियो है वो आपकी मुख्यमंत्री वाली वीडियो दिख रही होगी। तो जाकर के वीडियो जरूर देख लीजिएगा। जल्द ही मिलते एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।